नमस्कार मैं गुपतेश्वर पांडे अभी लंदन में हूँ और एक कांफरेंस था यहां तीन चार पांच अभी खतम हुआ है अभी तो यहां लगभग तीन बज रहे हैं दीन के आपके यहां में समयता हूँ आठ बज रहा होगा साड़े आठ बज रहा होगा भारत में कई बार नहीं आया हूँ कई बार आया हूँ लंदन और जब भी आया हूँ तो एक ही बात मैं सुचता हूँ कि कौन सी खास बात है इस मुल्क के लोगों में इतना छोटा देश है यह कि अगर अंडिवाइड बिहार को अंडिवाइड डिवाइड यूपी को हम एक साथ जो क्योल भारती पर नहीं भारती से अनिक मुझे यह सवाल हमेशा से परिशान करता रहा है और मैं जब भी आया हूँ तो इस सवाल का जवाब भूने की कोशिश की है और अंत में अब बाते तो बहुत हैं लेकिन संच्छेप में अपने लोगों को यह कहना चाहूंगा कोट कोट करके भरी हुई है और यहां के लोग जात के नाम पर आपस में नहीं लड़ते मजभ के नाम पर आपस नहीं लड़ते आपस में इर्शा नहीं है द्वेस नहीं है गली की नली की जगह की जमीन की दुकान की मकान की लड़ाई में अपनी उर्जा नहीं लगाते हैं अब प्रपटी का महत तो यहां भी है, यहां के लोग ज्यादा मिटरिलिस्टिक हैं, एक एक उपे का हिसाब रखते हैं, एक हौंट का हिसाब रखते हैं, लेकिन यह लड़ते नहीं है छोटी-छोटी चीज़ों के लिए, इतना अनुशासन है इनके जीवन में, इतना समय का म होते हैं करते हैं लोग, और तीसी बात अनुशासन कूट-कूट करके भरा हुआ है लोग, कानून का पालंग करते हैं, सबसे बड़ी बात है, यह खुद अपने लिए कानून मनाते हैं, और कानून का सकती से पालंग करते हैं, बड़ा से बड़ा आदमी हो, छोटा से छोट करने वाला आदमी हो वी आदमी काम से जब लोटता है और सणक पर जब चलता है तो यहां के किसी बड़े आदमी के बराबरी में होता है कोई भेद नहीं है तो यह समानता की भाउना है आपस में प्रेम है सद्भाव है मुहबत है दिसवक्ति है अनुसासन है कानुन के परती इज़त का फाव है हमारे यहां यह सब चीज़े नहीं है माफ किजिएगा बुरा लगेगा लेकिन यह सच है अनुसासन की कितनी कमी है वो घर से सुरू किजिए और समाल तक और हर जगा आप देखिए स्कूल में क्या होता है घर में क्या होता है गाउं में क्या होता है कानून के लिए या तो दिल में इज़त हो या कानून का भय हो तभी सासन चलता है यहां कानून का भय भी है और कानून के लिए लोगों के दिलों में इज़त भी है हमारे यहां तो कानून की इज़त करना हम जानते ही नहीं भय भी बहुत कम है तो यह खुद बड़ी बात है अनुषा सदाई नहीं और लड़ाईँ चोटी छोटी बातों के लिए उती हैं भाई भाई Ale? सुनर रड़ते हैं, जाब के नाम पर रड़ते हैं, घली के लिए, नली के लिए, फेट के लिए, खलियान के लिए, पानी के लिए, बकरी चि लिए, फुर्का के लिए और यहही मैं क्लिए होन्य बृस्ट्र के टरफ जारा हूँ problème, पॉर्la il58 माواमय DJ यहा से प्रमाने के बहुत बड़े क्राम्तिकारी समाज सुधार कर रहा है तो मैं उनको प्रणाम करने के लिए वहां हमारे जुमतिरहुं से बिलने के लिए कई सबकारों से मैं जा रहा हूं और जाते-जाती यह बात मेरे खाल में आई और लोगों ने बहुत जिद की भारत से कि पूरी दुनिया घुमने के बाद में कर सकता हूँ और बड़े विश्वास के साथ कर सकता हूँ कि सारे जहां से अच्छा ये हिंदोस्ता हमारा हमारे हिंदुस्तान से अच्छा कुछ भी नहीं है केवल हम जाद के नाम पर लगना छोड़ दें केवल हम मजहब के नाम पर लड़ना छोड़ दें हम गली के लिए नली के लिए छोटी छोटी बातों के लिए लड़ना छोड़ दें हम अपने जीवन में अनुसासन लाएं और आपस में प्यार मुहबत के साथ रहना सीख जाएं तो हिंदुस्तान से खुबसूरत मुल्किस पूरी दुनिया में नहीं है और मैं यहां से इतना ही कह करके अभी राज के मूँ आप देख रहे हूंगे बरसा भी हो रहे हैं मैं सामने आपको रोड भी दिखा रहा हूं यहां से आप देखिए यह मूट तिकने अची है और ट्र जाकर के और राजा राम महनराय जी के मुर्दी पर जहां हो रहते थे उसका दर्सम करके उनको परणाम करके वहां से मैं ऑक्सफोर्ट चला जाओंगा क्योंकि